Hello friends, this is Mahendra Prajapati, welcome to PGI RAMPURA. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope काफ़ी अच्छे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे आप लोग। तो आज हम लोग इस लेक्चर में बात करेंगे थॉर्नडाइक के बारे में। हालांकि हम लोगों ने इससे पहले एडवर्ड ली थॉर्नडाइक के बारे में पढ़ लिया था, उन्होंने कौन-कौन से हमें नियम दिए हुए थे, तो उन सभी नियमों के बारे में हमने चर्चा की हुई है प्रीवियस वीडियो में। आज हम लोग बेसिकली बात करने के लिए आए हैं थॉर्नडाइक हैं, क्लार्क एल हल हैं, इवान पेट्रोविच पावलोव हैं। अर्थात आज हम बात करेंगे पूरी की पूरी व्यवहारवादियों के जो सिद्धांत हैं, वो एक कौन-कौन व्यवहारवादियों के सिद्धांत दिए थे, किस किस ने, उन सभी मनोवैज्ञानिकों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो आइएगा, फर्स्ट है हमारे पास प्रयत्न और भूल का सिद्धांत। किसका है? प्रयत्न और भूल का सिद्धांत है हमारे पास। तो इसको जो प्रयत्न और भूल का सिद्धांत है, इसे दिया था थॉर्नडाइक ने। किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने दिया हुआ था। जो लोग हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं वो लोग एक बार डिस्क्रिप्शन में जाकर के वहां आपको WhatsApp group and Telegram channel का लिंक दिया गया है, तो वहां से आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा, जिससे कि आप लोगों को पीडीएफ और जो भी कंटेंट है वो सारा का सारा कंटेंट आप लोगों को मिलता रहे। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं, आप लोग वहां से जुड़ सकते हैं। और यूट्यूब पर एक PLAYLIST बना हुआ है, आप लोग सर्च करिएगा CTET 2022, तो पूरा का पूरा PLAYLIST मिल जाएगा। अभी तक इसके adhigam चैप्टर से रिलेटेड जितने भी हमारे वीडियोस आए हैं उन वीडियोस को आप लोग एक बार देख लीजिएगा। सेकंड है हमारे पास शास्त्रीय या परंपरागत अनुबंधन का सिद्धांत। तो शास्त्रीय या परंपरागत अनुबंधन का सिद्धांत यह हमें जिस मनोवैज्ञानिक ने दिया था उस मनोवैज्ञानिक का नाम है इवान पेट्रोविच पावलोव। क्या नाम है? तो इनका जो नाम है वह हमें दिया था पावलोव ने। किसने दिया हुआ था? पावलोव ने। आप लोग पेन कॉपी को बिल्कुल लेकर के बैठा करें अपने साथ में, जिससे कि सारी चीजों को आप लोग नोट डाउन करते चलिएगा। कोई चीज यदि आपकी रह जाती है, आप नोट नहीं कर पाते हैं, तो वीडियो को पॉज करके आप लोग लिख लिया करें, ठीक है। थर्ड है हमारे पास क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। किसका है? क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। तो ये हमें दिया था बी एफ स्किनर ने। किसने दिया हुआ था? बी एफ स्किनर ने। देखिएगा यहाँ नाम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि ये जो सिद्धांत है किसके द्वारा दिया गया है, सीधा क्वेश्चन आ जाता है, बताइएगा कि प्रयत्न और भूल का सिद्धांत किसका है या प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत किसना है, किसका है? तो ये किसका है? एडवर्ड ली थॉर्नडाइक का है। शास्त्रीय या परंपरागत अनुबंधन का सिद्धांत तो ये हमारा किसका है? पावलोव का है। किसका है? पावलोव का है। एंड क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत जो है वह है हमारा बी एफ स्किनर का। नेक्स्ट है हमारे पास पुनर्बलन का सिद्धांत। तो जो पुनर्बलन का सिद्धांत है वह है हमारा क्लार्क एल हल, यानी कि जिन्हें हम लोग शॉर्ट फॉर्म में सी एल हल लिखते हैं।
क्या लिखते हैं? सी एल हल लिखते हैं। तो ये हमारे पास व्यवहारवादियों के सिद्धांत हैं और ये ओवरऑल हमारे पास कितने सिद्धांत हैं? चार सिद्धांत हैं। इन्हीं चार सिद्धांत की हम इस लेक्चर में क्या करेंगे? चर्चा करेंगे। तो आप लोग बने रहिएगा हमारे साथ और आपको बताते चलें कि कल जैसा कि संडे है, मतलब कि संडे के दिन हम लोग क्या करेंगे, इसके क्वेश्चंस करेंगे और आप लोगों को टाइमिंग हम बता देंगे। इसलिए आप लोगों को कह रहे हैं कि आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप डिस्क्रिप्शन में जा करके डिस्क्रिप्शन में आप जाइएगा, वहां पर आपको WhatsApp group and Telegram channel का लिंक है, तो वहां से आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। तो आइएगा हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। इसमें हमने ऑलरेडी पहले से कुछ चीज़ों को मेंशन किया हुआ है, तो आप लोग देख लीजिएगा। तो सर्वप्रथम हम यहाँ एडवर्ड ली थॉर्नडाइक की बात करने के लिए आ रहे हैं। किसके लिए? एल्बर्ट एडवर्ड ली थॉर्नडाइक। तो एडवर्ड ली थॉर्नडाइक के बारे में आइएगा हम लोग चर्चा करते हैं। तो हमारे पास है प्रयत्न और भूल का सिद्धांत। तो एडवर्ड ली थॉर्नडाइक ने क्या दिया था? प्रयत्न और भूल का सिद्धांत, या इसी को हम लोग क्या कहते हैं? थॉर्नडाइक का सिद्धांत। क्या कहते हैं? थॉर्नडाइक का सिद्धांत, या इसी को हम लोग संबंधवाद सिद्धांत कहते हैं। देखिएगा बहुत सारे नाम हैं इनके, आपको हिंदी में बहुत सारे नाम याद रखने पड़ेंगे। इंग्लिश में तो केवल दो ही नाम है इसके, बॉन्डिंग लर्निंग थ्योरी या इसी को हम लोग एसआर थ्योरी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एसआर थ्योरी या बॉन्डिंग लर्निंग थ्योरी, या इसी को हम लोग कहते हैं उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत। क्या कहते हैं? उद्दीपक और अनुक्रिया का सिद्धांत। उद्दीपक आपको बताया था स्टिमुलस होता है एंड अनुक्रिया आपका रिस्पॉन्स होता है, तो इस कारण आप एसआर थ्योरी कहते हैं इसको। देखिएगा जिसको नहीं पता है कि स्टिमुलस क्या होता है, यानी कि आपका उद्दीपक क्या होता है एंड अनुक्रिया क्या होती है, तो आप पिछले वीडियो में जाकर के देखिएगा, आपको सारी बातें मैंने डिटेल में बताई हुई हैं। आगे है प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत। किसका है? प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत। नेक्स्ट इसी को हम लोग कहते हैं संयोजनवादी सिद्धांत, या इसी को हम लोग एसआर थ्योरी या बॉन्डिंग लर्निंग थ्योरी कहते हैं। तो कोई भी आपको नाम दिया जा सकता है और आपसे पूछ सकते हैं कि बताइएगा यह सिद्धांत किसका है। तो बहुत सारे नाम है थॉर्नडाइक के सिद्धांत के, तो आप लोग प्लीज एक बार इन्हें आराम से अच्छे से क्लियर करते हुए लिख लीजिएगा। तो आइएगा थोड़ी सी बात करते हैं कि जो एडवर्ड ली थॉर्नडाइक हैं इन्होंने किस किस पर प्रयोग किए थे। तो अगर हम इनके प्रयोग की बात करें तो इनका जो प्रयोग था, इनके प्रयोग आप लोग लिख लीजिएगा। पूछा जा सकता है कि बताइएगा निम्नलिखित में से थॉर्नडाइक का किस पर प्रयोग नहीं किया गया था या किस पर प्रयोग किया गया था। तो इन्होंने प्रयोग किया हुआ था चूहों पर, बिल्ली पर। किस पर किया हुआ था? चूहों पर, बिल्ली पर इन्होंने किया था, चूजों पर किया हुआ था। किस पर किया हुआ था? चूजों पर किया था, खरगोश पर किया हुआ था।
इन्होंने खरगोश पर प्रयोग किया हुआ था। किस पर किया था? खरगोश पर। इन लोगों ने इतने पर इन्होंने क्या किया था? प्रयोग किया था, चूहों पर, बिल्ली पर, चूजों पर और खरगोश पर, ठीक है। तो इनके इन पर ये क्या थे? प्रयोग थे। तो आइएगा समझाते हैं कि इन्होंने किस प्रकार से ये कि ये बिल्ली है, बिल्ली पर इन्होंने किस प्रकार से प्रयोग किया था। जब भी आपको बिल्ली दिखाई दे, क्या दिखाई दे जाए, बिल्ली दिखाई दे जाए, तो आप समझ लेना कि वहां हमारे कौन बैठे हुए हैं, थॉर्नडाइक सर बैठे हैं। कौन बैठे हैं? थॉर्नडाइक सर बैठे हैं। तो आइएगा, जैसा कि आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, ये चित्र किसका बना है? प्रयत्न और भूल का सिद्धांत है। किसका है? प्रयत्न और भूल का सिद्धांत आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। थोड़ा सा मैं और सही कर देता हूं, ये देखिएगा। तो ये प्रयत्न और भूल का सिद्धांत है। इन्होंने क्या किया, एक बिल्ली को लिया और उस बिल्ली को इन्होंने क्या किया, एक पिंजड़े में बंद कर दिया। ये एक बॉक्स में बंद कर दिया, जिससे हम लोग क्या कह रहे हैं, प्रॉब्लम बॉक्स कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? प्रॉब्लम बॉक्स कह रहे हैं। लिखा हुआ है समस्या बॉक्स, ठीक है। ये क्या है? इसका दरवाजा। इस दरवाजे को हम लोग चोर दरवाजा कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? ये जो दरवाजा लिखा हुआ है ये ट्रैप डोर है। कौन सा डोर है? ट्रैप डोर है, जिसे हम लोग चोर दरवाजा कहते हैं, ठीक है। ये इसमें क्या लगी हुई है? एक चटकनी लगी है। ये आपको दिखाई दे रही होगी। ये क्या लगी हुई है? इसमें एक चटकनी लगी है। क्या लगी हुई है? चटकनी लगी है। और ये इसके अंदर बिल्ली है। और इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें एक प्रकार से लोहे की जालियां लगी हुई हैं। क्या लगी हैं? लोहे की जाली लगी है, जिससे कि ये बिल्ली इससे बाहर ना निकल पाए। अब इस बिल्ली के लिए यहाँ पर एक मांस का टुकड़ा रखा गया है और ये जो मांस का टुकड़ा है यह मृत मछली रखी हुई थी थॉर्नडाइक सर ने। क्या रखी हुई थी? मृत मछली को इन्होंने रखा हुआ था। किसको रखा था? मृत मछली को इन्होंने यहाँ पर रखा हुआ था। तो सारी की बात है आपको समझ में आ गई है कि एक बिल्ली है और इसको इन्होंने क्या किया है, एक फ्रेम बॉक्स में क्या कर दिया, बंद कर दिया है, जो चारों तरफ से बंद है। और इसमें इन्होंने एक ट्रैप डोर लगा दिया, चोर दरवाजा लगा दिया है और उसके अंदर ही उसकी एक चटकनी दे दी है कि अगर बिल्ली इस पर पंजा मारेगी तो ये ट्रैप डोर क्या हो जाएगा, खुल जाएगा। और इस इस बिल्ली को इन्होंने जब इसमें रखा तो ये बिल्ली भूखी है। कैसी है? बिल्ली ये भूखी है। और यहाँ पर इसमें क्या रखी हुई है? मृत मछली रखी है, मांस का टुकड़ा रखा हुआ है मछली का, ठीक है। तो इसी सिद्धांत को क्या कहते हैं हम लोग? प्रयत्न और भूल का सिद्धांत कहते हैं। तो ये बिल्ली क्या करती है, तो दिल्ली बिल्ली ये इस जाली पर पंजे मारती है और पंजे मार किस लिए मारती है? क्योंकि यह किसको प्राप्त कर सके, तो यह मृत मछली को प्राप्त कर सके। तो देखिएगा, मृत मछली इसका क्या है, एक टारगेट है। ये जो मांस का टुकड़ा है यही इसका क्या है, लक्ष्य है। और हमने आपको बताया था जो भी लक्ष्य होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उद्दीपक कहते हैं। क्या कहते हैं? उद्दीपक। तो इसका जो स्टिमुलस है वह उद्दीपक क्या है, मृत मछली है। और यहाँ अनुक्रिया कौन कर रहा है, तो यहाँ पर अनुक्रिया जो कर रहा है वह बिल्ली कर रही है। कौन कर रही है? बिल्ली यहाँ पर आपकी अनुक्रिया कर रही है। तो बिल्ली हमारा आर हुआ रिस्पॉन्स और एस क्या है हमारा, स्टिमुलस है। क्या है? स्टिमुलस, यानी कि आर एस थ्योरी इसी वजह से इसको कहते हैं। क्या कहते हैं? आर एस थ्योरी कहते हैं इसको हम लोग। क्या कहते हैं? आर एस थ्योरी के नाम से जानते हैं। तो जब ये बिल्ली क्या करती है, इस जाली पर पंजे मारती है तो ये क्या मांस को प्राप्त कर पाएगी, नहीं कर पाएगी? तो ये ऐसा अथक प्रयास करती रहती है और अथक प्रयास के बाद इसका गलती से पैर जो होता है इस चटकनी पर पड़ जाता है। जैसे इस चटकनी पर ये पैर पड़ता है, देखिएगा जैसा कि आपको चित्र में दिखाई भी दे रहा है। अगर हम चित्र की यहाँ आपसे बात करते हैं तो देखिएगा यहाँ पर एक ये जो बिल्ली है, यहाँ पे मैं सारी चीजों को हटा देता हूं। तो यहाँ आपको एक ये क्या दिखाई दे रही है, ये बिल्ली है। तो बिल्ली क्या कर रही है, देखो इस जाली से बाहर पंजा निकाल रही है, लेकिन ये मछली तक, मृत मछली तक नहीं पहुंच पा रही है। फिर ये क्या करती है, बहुत सारी अनगिनत क्रियाएं करती है। अनगिनत क्रियाओं में गलती से इसका पैर इसी चटकनी पर पड़ जाता है। किस पर पड़ जाता है, इस चटकनी पर पड़ जाता है। और ये देखिएगा जो ट्रैप डोर था वह क्या हो जाता है, खुल जाता है और ये आकर के यहाँ से इसको मछली को खा लेती है। अर्थात यहाँ क्या हो रहा है आप देखिएगा कि ये जो मछली है, वो सॉरी जो बिल्ली है, यह अनगिनत क्रियाएं कर रही है किस पर, जाली पर। तो यह अवरोध का काम कर रही है, इसके लिए जाली किसका काम कर रही है, अवरोध का काम कर रही है। तो अगर अब हम आपसे बात करें कि यहाँ पर जो कंडक्टर है वो चालक यहाँ कौन है, तो बिल्ली को जो भूख लगी है वही तो सारी क्रियाएं करवा रहा है। तो भूख यहाँ पर चालक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, चालक हो जाएगा। लक्ष्य इसका क्या है, टारगेट क्या है इसका, तो इसका अगर लक्ष्य की बात करें तो इसका लक्ष्य है मृत मछली। क्या है, मृत मछली। मृत मछली इसका लक्ष्य है। और अगर हम आगे की बात करें इससे, तो ये जो अवरोध आ रहा है, इसमें क्या आ रहा है, अवरोध आ रहा है। तो वह अवरोध क्या आ रहा है इसमें, लोहे की जाली है। क्या है, लोहे की जाली। अगर यही लोहे की जाली ना होती तो ये बिल्ली क्या करती, एक ही बार में मछली को खा लेती। एंड इसके बाद यह अनुमित अनियमित क्रियाएं कर रही है। क्या कर रही है, अनियमित क्रियाएं कर रही है। किस पर कर रही है, तो ये जो अनियमित क्रिया कर रही है ये जाली पर कर रही है। किस पर कर रही है, जाली पर, जो कि इसके अभी लक्ष्य को हासिल नहीं हो पा रहा है। तो ये जाली पर क्या करती है, अनियमित करती है, अनियमित क्रिया करती है। तो होता क्या है, अनियमित कर, क्रिया करते समय इसका गलती से, किससे, गलती से, तो संयोजन बस कह सकते हैं इसको। क्या कह सकते हैं, संयोजन बस इसको क्या मिल जाती है, सफलता मिल जाती है। संयोजन बस इसको क्या मिल जाती है, यहाँ पर सफलता मिल जाती है। गलती से इसका पैर जो होता है वह इसका पैर कहाँ आ जाता है, इस ट्रैप डोर पर आ जाता है। ट्रैप डोर का मतलब ये ट्रैप डोर की जो चटकनी लगी हुई है, स्विच लगा हुआ है, उस पर जैसे इसका पैर पड़ता है और ये ट्रैप डोर खुल जाता है और ये जो बिल्ली है वह मछली को क्या कर लेती है, खा लेती है। ठीक है, तो संयोजन बस इसको क्या मिलती है, सफलता मिलती है। तो बात I hope कि आप लोग समझ गए होंगे। तो यहाँ पर ये सारी ये बिल्ली क्रियाएं कर रही है। तो बात हम कर सकते हैं कि अब ये बिल्ली को जब फर्स्ट टाइम रखा गया तो मान सकते हैं कि सौ बार इसने जाली पर क्या कर पटका होगा, पैर पकड़ा होगा। सेकेंड टाइम जब इसको बंद किया गया तो इसने नब्बे बार जाली पर पैर पटका और इसको पता चला कि फिर गलती से इसका पैर कहाँ पड़ गया, इस चटकनी पर पड़ गया। ऐसे थोर्नडाइक ने इसको कईयों बार देखा और कईयों बार करके फिर ये क्या हुआ, अंत में जैसे इस बिल्ली को इस ट्रैप, इस दरवाजे के अंदर बंद किया जाता था, इस समस्या बॉक्स के अंदर बंद किया जाता था, जैसे ही बिल्ली को बंद करते थे तो बिल्ली तुरंत सीधा जाती थी चटकनी पर, क्या करती थी, पैर मारती थी और दरवाजा खुल जाता था और बिल्ली आकर के मृत मछली को खा लेती थी। अर्थात यहाँ आप एक बात समझ रहे हैं, जो अधिगम हो रहा है वो कैसे हो रहा है, धीरे धीरे हो रहा है। कैसा हो रहा है, धीरे धीरे हो रहा है। इसमें आप देख सकते हैं प्रयास और भूल दोनों चीजें क्या हैं, समाहित हैं। जैसा कि आप यहाँ देखिएगा, प्रयत्न एवं भूल, बिल्ली के द्वारा अथक प्रयत्न किए जाते हैं और बिल्ली सक्सेस रहती है, लेकिन अगले दिन बिल्ली फिर वही चीजें भूल भी जाती है। बिल्ली क्या हो जाती है, भूल जाती है। जैसे बिल्ली ने फर्स्ट डे क्या किया था, सौ बार अगर जाली पर पैर, पैर पकड़ा पटका हुआ था, तो इसके बाद अगले दिन जब उसको बंद किया गया तो उसने अस्सी बार फिर भी पैर को क्या किया है, पटका है उस जाली पर। नेक्स्ट है हमारे पास पुनर्बलन या सबलन का सिद्धांत। किसका है, पुनर्बलन या सबलन का सिद्धांत है। तो आइएगा हम लोग बात करते हैं, चर्चा करते हैं किस पर, पुनर्बलन या सबलन का सिद्धांत। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, आवश्यकता या हिरासन का सिद्धांत। क्या कहते हैं, आवश्यकता या हिरासन का सिद्धांत। तो देखिएगा, पुनर्बलन कहा जाए या सबलन कहा जाए या प्रबलन कहा जाए, एक ही बात है आपकी।
या क्या कहा जाए, आवश्यकता हिरासन का सिद्धांत। मतलब कि आवश्यकता जो हो, हिरासन मीन्स होता है क्या, कमी, या इसको भी क्या कह सकते हैं हम लोग, अवकलन का सिद्धांत। अवकलन मीन्स भी क्या होता है, कमी आना। क्या होता है, कमी आना, ठीक है। या इसी को हम लोग कहते हैं जैविकीय आवश्यकता का सिद्धांत। क्या कहते हैं, जैविकीय आवश्यकता का सिद्धांत। या इसी को हम लोग कहते हैं कंक्लूजन यानी कि निष्कर्ष का सिद्धांत। क्या कहते हैं, निष्कर्ष का सिद्धांत। या यही हमारा कहलाता है आवश्यकता निष्कर्ष का सिद्धांत। इंग्लिश में इसे हम लोग कहते हैं रिफोर्समेंट थ्योरी। क्या कहते हैं, रिफोर्समेंट थ्योरी। तो ये हमें किसने दिया हुआ था, ये हमें दिया हुआ था, जो ये सारी बातें हमें बताई हुई थी ये क्लार्क एल हल ने बताई थी। किसने बताई हुई थी, सी एल हल। तो सी एल हल का पूरा नाम क्या है, आप लोग लिख लीजिएगा। इनका जो पूरा नाम है वह है क्लार्क एल हल। क्या कहते हैं इनको, क्लार्क एल हल के नाम से जानते हैं इन्हें हम। तो आइएगा हम लोग बात करते हैं इन्होंने क्या बताया, ठीक है। तो बात करते हैं क्लार्क एल हल की। इन्होंने कहा कि एक कोई प्राणी है, क्या है, एक कोई हमारे पास अगर प्राणी है, कोई एक जीवित व्यक्ति है, और इस जीवित व्यक्ति को क्या होती हैं, आवश्यकताएं होती हैं। क्या होती हैं, आवश्यकताएं होती हैं। समझ रहे हैं ना, कुछ जैविकीय आवश्यकताएं इस प्राणी को, जैविकीय आवश्यकताओं की हर एक प्राणी को जरूरत पड़ती है जैविकीय आवश्यकता। जैविकीय आवश्यकताएं होती क्या हैं, जैसे कि आप लोग लिख सकते हो, भूख है, क्या है, भूख है। भूख ये आपकी एक जैविकीय आवश्यकता है। कैसी है, भूख एक हमारी कैसी है, जैविकीय आवश्यकता है। भूख है, प्यास भी लिख सकते हो आप लोग, प्यास भी हमारी क्या है, एक जैविकीय आवश्यकता है। तो इस जैविकीय आवश्यकता को प्राप्त करने के लिए, क्या करने के लिए, प्राप्त करने के लिए व्यक्ति क्या करेगा, क्रिया करेगा। व्यक्ति क्या करेगा, ये जैविकीय आवश्यकता को प्राप्त करने के लिए एक व्यक्ति जो है वो एक क्रिया करेगा और क्रिया करके इसे क्या कर लेगा, प्राप्त कर लेगा। क्या कर लेगा, प्राप्त कर लेगा। तो देखिएगा, इसे इन सब चीज की क्या है, आवश्यकता है। क्या है, आवश्यकता है। इसलिए इसे हम लोग क्या कह रहे हैं, आवश्यकता का सिद्धांत कह रहे हैं। भूख और प्यास की क्या है, आवश्यकता है। और जब ये इस आवश्यकता को क्या कर लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं। तो प्राप्त करने के पर इनके पास पुनर्बलन आ जाता है। क्या आ जाता है, पुनर्बलन आ जाता है। सपोज that, कैसे पुनर्बलन आता है, जरा इस बात को समझते हैं। कोई एक व्यक्ति है, वह भूख या प्यास से तड़प रहा है और उसे आवश्यकता किसकी है, इसी की तो है, भूख और प्यास की। तो यह इसे क्या कर ले, प्राप्त कर ले, किसी और सोर्स के माध्यम से इसे क्या कर ले, प्राप्त कर ले। अर्थात उसके पास शक्ति आ जाएगी, खाना खाने के बाद उसके पास क्या आ जाएगा, बल आ जाएगा। अर्थात मैं कह सकता हूं कि पुनर्बलन आने पर ही उसके अंदर क्या होगा, अधिगम होगा। क्या होगा, अधिगम हो पाएगा। पुनर्बलन आने के बाद ही उसके अंदर क्या हो पाएगा, तो वह अधिगम को कर पाएगा। तो अब ये देखिएगा, जिस प्राणी को यहाँ पर ये क्या थी, जैविकीय आवश्यकता थी, तो वो किसी न किसी माध्यम से तो अपने भोजन और पानी की व्यवस्था करेगा। तो यहाँ इन्होंने, क्लार्क ने एक बात कही हुई थी। क्लार्क ने कहा था कि मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो समस्या स्वचालित मशीन है। कैसा है, समस्या स्वचालित मशीन है। अर्थात इसके पास समस्याएं आएंगी, उन समस्याओं का यह क्या करेगा, स्वतः निदान करेगा। स्वचालित कैसी है, मशीन है।
इन्होंने कहा कि मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो समस्या स्वचालित कैसी है, मशीन है वह। तो बात करते हैं यहाँ पर जो आवश्यकता है, आवश्यकता के लिए वह क्या करेगा, अनुक्रिया करेगा। क्या करेगा, अनुक्रिया करेगा, और अनुक्रिया करके वह उद्दीपक को क्या कर लेगा, प्राप्त कर लेगा। जैसे कि यहाँ बात करते हैं, यहाँ उद्दीपक क्या है, भूख और प्यास, मतलब कि किसके द्वारा खत्म होगी, ये भोजन के द्वारा होगी। किसके द्वारा होगी? तो ये जो भोजन है, भोजन को ही हम लोग क्या कहेंगे, उद्दीपक कहेंगे। क्या कहेंगे, उद्दीपक कहेंगे। और उस इस उद्दीपक को प्राप्त करने के लिए जो की गई क्रिया है वही हमारी क्या कहलाएगी, अनुक्रिया कहलाएगी, यानी कि रिस्पॉन्स कहलाएगा। क्या कहलाएगा, रिस्पॉन्स कहलाएगा। तो बात करते हैं यहाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ पुनर्बलन का सिद्धांत किसने दिया। तो पुनर्बलन का जो सिद्धांत है वह आप लोग देख ही रहे हैं। पुनर्बलन का जो सिद्धांत है वो किसने दिया, पुनर्बलन का सिद्धांत वह क्लार्क एल हल ने दिया। किसने दिया, क्लार्क एल हल ने दिया, सी एल हल ने दिया। इसे आप लोग लिख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। और फिर यहाँ एक चीज ये पूछी जाती है कि बताओ उस मनोवैज्ञानिक का नाम बताओ जिसने अपने सिद्धांत में पुनर्बलन को सबसे अधिक महत्व दिया। तो सबसे अधिक जो महत्व दिया यहाँ पर, सबसे अधिक महत्व किसको, पुनर्बलन को। तो सबसे अधिक महत्व किसको, पुनर्बलन की अगर हम बात करें, पुनर्बलन का सबसे अधिक महत्व किसने दिया, किसने दिया, तो वह हमारा बी एफ स्किनर ने दिया था। किसने दिया हुआ था, बी एफ स्किनर ने दिया था। तो सबसे ज्यादा अपने सिद्धांत में या अपनी थ्योरी में पुनर्बलन का जो सबसे ज्यादा प्रयोग किया है वह किसने किया है, बी एफ स्किनर ने किया है। और पुनर्बलन का सिद्धांत किसने दिया है, तो ये क्लार्क एल हल ने दिया है। काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन हो जाते हैं, दोनों क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से क्लियर करिएगा बढ़िया तरीके से। तो यहाँ पर उद्दीपक क्या है हमारा, उद्दीपक यहाँ पर भोजन है, और भोजन के प्रति ये क्या कर रहा है, क्रिया कर रहा है। उसी क्रिया को हम लोग क्या कहेंगे, अनुक्रिया कहेंगे। क्या कहेंगे, अनुक्रिया कहेंगे। कोई प्राणी है, ये उसकी क्या रहती है, डिमांड रहती है। क्यों रहती है, क्योंकि हर एक प्राणी को भूख और प्यास की जरूरत पड़ती है, वह भोजन के माध्यम से उसे मिटा सकता है। तो यहाँ पर एक ये डायग्राम लिखा हुआ है, क्या लिखा है, प्रबलन का सिद्धांत, रिफोर्समेंट थ्योरी भी लिखा है। इसमें क्या लिखा है, रिफोर्समेंट थ्योरी, जैसा कि आप लोग पढ़ सकते हैं। तो इसमें लिखा है प्रबलन सिद्धांत का प्रतिपादन सी एल हल नामक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक ने 1915 में किया था। कब किया था, 1915 में। अपनी पुस्तक प्रिंसिपल्स ऑफ बिहेवियर, कौन सी इनकी पुस्तक है, प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर है, इस पुस्तक का भी नाम आप लोग लिख लें। पूछा जा सकता है आपसे कि बताइएगा क्लार्क एल हल हैं, उन्होंने जो अपना प्रबलन का सिद्धांत दिया है वह किस किताब में उन्होंने लिखा है, तो प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर में लिखा है। मैं किया था स्टोन्स ने, स्टोन्स के शाब्दी में सीखने का आधार आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया है। देखिएगा जो आवश्यकता थी उस प्राणी को किसकी, भोजन की, उस प्राणी ने किसी सोर्स के माध्यम से अपने भोजन को प्राप्त किया, उसी को हम लोग क्या कहेंगे, लर्निंग बोलेंगे, सीखने का आधार बोलेंगे। क्या बोलेंगे, सीखने का आधार। यदि कोई कार्य पशु या मानव की किसी आवश्यकता को पूर्ण करता है तो वह उसे सीख लेता है। सपोज that कोई एक प्राणी है, उसे किसी एक दूसरे सोर्स के माध्यम से उसे प्राप्त कर लेता है भोजन को, तो वह उससे ये सीख रहा है कि मुझे इस सोर्स के माध्यम से क्या मिल सकता है, भोजन मिल सकता है, जिससे उसकी आवश्यकता में क्या आएगी, कमी आएगी, जिससे उसकी आवश्यकता में क्या आएगी, कमी आएगी। इसलिए इसको बोला भी गया है आवश्यकता हिरासन का नियम। क्या बोला गया है? आवश्यकता हिरासन का नियम। ये लिखा हुआ है आवश्यकता हिरासन का नियम। क्यों? क्योंकि जब प्राणी अपनी अनुक्रिया के द्वारा उस उद्दीपक को प्राप्त कर लेता है तो उसकी जो आवश्यकता थी उस आवश्यकता में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है, तो वही कमी उसका क्या कहलाएगा, आवश्यकता हिरासन का नियम कहलाएगा, या उसी को हम लोग अवकलन का सिद्धांत कहेंगे, क्योंकि अवकलन मीन्स भी क्या होता है, आपका कमी होता है। हल्का यह सिद्धांत थॉर्नडाइक और पावलोव के सिद्धांतों पर आधारित है। किस किस के सिद्धांतों पर आधारित है पूछा जा सकता है, बताइएगा। क्लार्क एल हल का यह जो सिद्धांत है यह किस किस के सिद्धांत पर आधारित है, तो यह हमारा थॉर्नडाइक और पावलोव के सिद्धांत पर आधारित है। इवान पेट्रोविच पावलोव, अभी हम लोग आगे चर्चा करेंगे इवान पेट्रोविच पावलोव के बारे में कि इवान पेट्रोविच पावलोव ने हमें क्या बताया था, किस प्रकार की थ्योरीज दी थी। उन्होंने एक कुत्ते पर आविष्कार किया था, किस पर आविष्कार किया था, कुत्ते पर आविष्कार किया हुआ था। तो आप लोग इस बात को लिख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ भी आपको दो पॉइंट बढ़िया मिले हैं, वो कौन कौन से हैं, इनकी जो पुस्तक थी जिसमें इन्होंने प्रबलन का सिद्धांत दिया था या रिफोर्समेंट थ्योरी दी थी, वो कौन सी किताब है इनकी, प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर है। और यह क्लार्क एल हल का सिद्धांत किसके पर आधारित है, तो यह थॉर्नडाइक एंड पावलोव के सिद्धांतों पर क्या है, आधारित है। इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा।